तो हेलो गाइस, आप सभी के भारी भरकम डिमांड के बीच हम लेकर आ चुके हैं Purifying Demonic Lotus Flame के ऊपर एक वीडियो, जो कि heavenly flame ranking में थर्ड नंबर पर आती है। और मुझे पता है गाइस, आप सभी लोगों की सबसे ज्यादा डिमांड Nihility Devouring Flame है, जो कि heavenly flame ranking में सेकंड नंबर पर आती है। लेकिन गाइस, आप लोगों को Nihility Devouring Flame से पहले Purifying Demonic Lotus Flame के बारे में जान लेना चाहिए। और ये तो आप सभी लोगों को पता ही है कि Nihility Devouring Flame और Purifying Demonic Lotus Flame कितना ज्यादा पावरफुल है। और इन दोनों heavenly flame की पावर लेवल की बात करें तो इन दोनों heavenly flame का पावर लेवल सेम है। लेकिन अगर फिर भी इन दोनों heavenly flame के बीच बैटल की जाए तो इन दोनों heavenly flame में से जीतने वाला heavenly flame कौन होगा? तो आप सभी लोगों में से 99% लोगों का जवाब होगा कि Nihility Devouring Flame. लेकिन मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि अगर इन दोनों heavenly flame के बीच बैटल होता है तो इसमें Nihility Devouring Flame नहीं बल्कि Purifying Demonic Lotus Flame जीतेंगे। और बैटल की बात आ ही चुकी है तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये दोनों ही heavenly flame एक ह्यूमन फॉर्म में है। और जब Xiao Yan Purifying Demonic Lotus Flame को लेकर एब्जॉर्ब कर लेंगे तो xiao Yan के बॉडी में भी heavenly flame के एक ह्यूमन फॉर्म का जन्म होगा। और जो xiao Yan ने Purifying Demonic Lotus Flame को एब्जॉर्ब करने से पहले जो heavenly flame को एब्जॉर्ब की थी, जो कि green lotus core flame, fallen heart flame, bone chilling flame, three thousand burning flame और सी हार्ट फ्लेम, वो सभी के सभी xiao Yan के बॉडी में से गायब हो जाएगा। और उस टाइम xiao Yan पूरी तरीके से हैरान हो गया होता है और वो कह रहा होता है कि साले एक heavenly flame को लिया तो मेरे बॉडी में से छह heavenly flame गायब हो गया, वो तेरी की ये क्या हुआ। लेकिन फिर जाकर xiao Yan को बाद में पता चलता है। और अगर बात की जाए Nihility Devouring Flame की, तो अभी के लिए Nihility Devouring Flame हुन टियानरी के पास है और Purifying Demonic Lotus Flame Xiao Yan अभी इस वाले वीडियो में लेने वाले हैं। और xiao Yan कैसे Purifying Demonic Lotus Flame लेंगे और किस तरह से रिफाइन करेंगे, हम सब कुछ इस वाले वीडियो में जानेंगे। और आप लोगों को तो गाइस, ये Purifying Demonic Lotus Flame हर एक हजार साल बाद धरती पर आती है और अब वो हजार साल बीत चुका है। अब इस Purifying Demonic Lotus Flame को धरती पर आने का टाइम हो चुका था। और जब ये Purifying Demonic Lotus Flame धरती पर आती है तो आसमान में दो चांद निकलते हैं, वो भी एक साथ। और जैसे ही Purifying Demonic Lotus Flame को धरती पर आने का टाइम होता है, उससे पहले वहां पर सभी की एंशिएंट क्लैन की बारात वहां पर पहुंच चुकी थी, शादी करने के लिए नहीं बल्कि Purifying Demonic Lotus Flame को स्वागत करने के लिए और उसको हासिल करने के लिए, ताकि उसके साथ सुहागरात मना सके, जिंदा रहकर नहीं बल्कि मरकर। क्योंकि ये Purifying Demonic Lotus Flame कोई मामूली फ्लेम नहीं बल्कि उसके पास बहुत ही ज्यादा इंटेलिजेंस है। और उस Purifying Demonic Lotus Flame के पास खुद के दाव स्किल और बहुत सारे टैक्टिक्स भी है। और इसने एक बार तो दाउसेन लेवल के नाइन स्टार के बंदे को भी मार मार कर पिछोड़ा फाड़ दिया था। और इतना ही नहीं बल्कि उसको पूरी तरह से खत्म ही कर दिया था। तो आप लोग इससे अंदाजा लगा ही सकते हो कि ये Purifying Demonic Lotus Flame आखिर कौन सी वाला है, क्योंकि वो बंदा लगभग डाउसेंग के नाइन स्टार के पीक पर पहुंच ही चुका था। मतलब ये भी कह सकते हो कि वो गॉड बनने ही वाला था। उससे पहले Purifying Demonic Lotus Flame ने उसको किल कर दिया। और आप लोगों को ये बात सुनकर हैरानी होगी कि वो बंदा और कोई नहीं बल्कि उसने ही इस Purifying Demonic Lotus Flame को बनाया था, जिनका की नाम डिमोनिक लोटस सैंड था। और उसने ही इस Purifying Demonic Lotus Flame को इंटेलिजेंस और जीना सिखाया था। और इधर हम वहाँ देखते हैं उस Purifying Demonic Lotus Flame को लेने के लिए हॉल ऑफ सोल के चीफ वून मेंग सेंग भी आया होता है और अपने साथ बहुत ही ज्यादा पावरफुल एल्डर्स को भी लेकर आया होता है। और अब हम देखते हैं xiao Yan के ग्रुप को, जो कि वो भी वहां पर पहुंच चुका होता है।
उस Purifying Demonic Lotus Flame को लेने और उन सभी की एंशिएंट क्लैन की पिछोड़ा फाड़ने। और अभी के लिए xiao Yan के साथ Master Yao लाओ एक लिटिल गर्ल जिया और xiao Yan के एंसेस्टर साउचैन होता है। और अब इसके साथ ही xiao Yan के गुरु प्यूरिफाइंग आए हैं, जिस पर xiao Yan कहता है कि ठीक है मास्टर। और अब इसके साथ ही xiao Yan के ग्रुप डिमोनिक रेलम में एंटर हो जाते हैं। और जैसे ही वो लोग डिमोनिक रेलम में एंटर होते हैं तो उनको एक काफी ऊपर तक सीढ़ियां दिखाई देता है। और लगभग दस मिनट तक चलने के बाद xiao Yan और xiao Yan का ग्रुप ऊपर तक पहुंच जाता है। और ऊपर पहुंचने के बाद उन्हें एक सिंहासन दिखाई देता है, जिस पर एक व्हाइट कलर के कपड़े पहने एक ह्यूमन फिगर बैठा हुआ था। और साथ ही साथ उस ह्यूमन फिगर की बॉडी में से व्हाइट क्रीम कलर की फ्लेम भी निकल रही थी। और वही xiao Yan और उनके ग्रुप को ये फिगर काफी ज्यादा अजीब लग रही थी। अब जैसे ही xiao Yan और उनके ग्रुप उस स्टेज पर एंटर होता है तो उस ह्यूमन फिगर के चेहरे पर एक स्माइल आ जाता है और वो ह्यूमन फिगर तुरंत xiao Yan के ग्रुप से कहता है कि आप लोग अगर फाइट में मुझसे जीत गए तो आपको उस heavenly flame का तार मिल जाएगा, जिसको रिफाइन करके आप उस heavenly flame को अपना बना सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग मुझसे हार गए तो आप लोगों को हमेशा के लिए यहीं पर रहना होगा और मेरा फायर स्लैब बनना होगा। अब ये सुनकर वहां पर के सभी के लोग हैरान हो जाते हैं और उनके दिल में अजीब से एहसास हो रहे थे कि जैसे उनके सामने जो ह्यूमन फिगर है उसको कोई हरा ही नहीं सकता, वो अमर है। और इधर xiao Yan जो कि काफी टाइम से खुद को शांत रखा हुआ था, वो सब कुछ समझ चुका था कि ये एक इल्यूजन है। और वो कहता है कि जिसने इस Purifying Demonic Lotus Flame को बनाया था उनकी सभी विरासत को और उनके पास जितने भी स्किल और मेथड थे उसने सब कुछ सीख लिया है, तभी तो इसने इतने स्ट्रॉन्ग इल्यूजन और फ्लेम कंट्रोलिंग एबिलिटी को दिखा पा रही है। लेकिन फिर भी ये इल्यूजन कितने भी स्ट्रॉन्ग क्यों न हो, ये आखिरकार है तो इल्यूजन ही ना। अब xiao Yan की ये बात को सुनकर उस ह्यूमन फिगर की पूरी तरीके से फट जाती है और वो काफी ज्यादा सीरियस हो जाता है और वो ह्यूमन फिगर लगातार xiao Yan को घूरे ही जा रही थी। और वही xiao Yan की ये बात को सुनकर एक जूनियर Master Yao Lao और बाकी सभी भी काफी ज्यादा हैरान हो गए होते हैं। और फिर वो सभी एक दूसरे की तरफ देखकर कहता है कि क्या हम इल्यूजन है, जिस पर xiao Yan कहता है कि हम सब ओरिजिनली है, लेकिन हम सब एक इल्यूजन के अंदर आ चुके हैं और मुझे लगता है कि ये Purifying Demonic Lotus Flame का कोई अजीब सा अटैक होगा या कोई इल्यूजन जिसके कारण हमें ये सब फील हो रहा है। और अब ये सब सुनने के बाद वो ह्यूमन फिगर xiao Yan से कहता है कि आखिरकार ऐसा क्यों है कि आपको इस इल्यूजन के बारे में इतना कुछ पता है। और साथ ही साथ उस ह्यूमन फिगर की फेस एक्सप्रेशन भी चेंज हो गए थे। और उस ह्यूमन फिगर की इस क्वेश्चन को सुनकर xiao Yan को भी समझ में नहीं आ रहा था कि उसे ये सब कुछ कैसे पता है। जिसके साथ ही xiao Yan अपनी फोरहेड को टच करता है, जिसके बाद xiao Yan को पता चलता है कि इसका रीजन वही स्पिरिचुअल सोल है जो कि उसके माथे में एंटर हुई थी। और xiao Yan को यह भी समझ में आ गया था कि अगर उसके माथे में वो लाइट एंटर नहीं हुई होती तो वो भी यहाँ पर इस इल्यूजन में फंसकर मर चुका होता। और फिर xiao Yan उस ह्यूमन फिगर को देखकर कहता है कि आपके द्वारा इस इल्यूजन को हजार साल से क्रिएट किए जा रहे हैं, इसमें यह भी कहना गलत नहीं होगा कि इस इल्यूजन में काफी ज्यादा पावरफुल एक्सपर्ट भी आकर धोखा खा सकता है। और फिर इसके साथ ही xiao Yan एक गहरी सांस लेता है और थोड़ा रिलैक्स फील करता है, क्योंकि xiao Yan के पास वो सोल लाइट थी जो कि xiao Yan को Purifying Demonic Lotus Flame की मैप फ्रेगमेंट की चारों पीसेस को एक साथ ज्वाइन करने से मिली थी और उसी लाइट की वजह से xiao Yan यहाँ पर सर्वाइव कर पा रहा था, वरना xiao Yan को भी ये नहीं पता चलता कि ये एक इल्यूजन है। अब इधर वो ह्यूमन फिगर xiao Yan से कहता है कि ये काफी ज्यादा अनफॉर्चुनेट है और फिर वो xiao Yan की तरफ देखते हुए अपनी फ्लेम को एक्टिव कर लेता है, जिसके साथ ही साथ वहां पर टेम्परेचर बहुत ही ज्यादा हाई हो जाता है और उन सभी के ऊपर बहुत सारे फ्लेम स्लैश बनाकर अटैक कर देता है।
और वो कहने लगते हैं कि आज मैं तुम सबको मारकर अपना स्लैब बना लूंगी। और फिर हम देखते हैं हॉल ऑफ सोल के चीफ को, जो कि वो भी उस अटैक से बच रहा था। और जब हॉल ऑफ सोल के चीफ को उस अटैक को रोकने में फटने लगती है तो वो अपने एक और लीडर को बुला लेता है, जिनका की नाम ओल्ड हुनगु होता है और वो डाउसेंग के फाइव स्टार के पीक पर होता है। और वो असल में हुन क्लैन से था, जो कि हॉल ऑफ सोल के चीफ से भी काफी ज्यादा पावरफुल था। और वो हॉल ऑफ सोल के चीफ को हेल्प करने के लिए आया होता है उस प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम को लेने में। और वो लोग उस फ्लेम को लेने की कोशिश तो क्या उससे फाइट भी नहीं कर पा रहे थे, लेकिन तभी वहां पर पील टावर के एक एल्डर आ जाते हैं जो कि डाउसेंग लेवल के सिक्स स्टार पर होता है। और गाइस मैं आप लोगों को बता दूं कि डाउसेंग लेवल के एक एक स्टार में जमीन आसमान का फर्क होता है। और मान लो अगर कोई डाउसेंग लेवल के फोर स्टार पर है और उसके अपोनेंट डाउसेंग लेवल के फाइव स्टार पर है, तो डाउसेंग लेवल के फाइव स्टार वाला बंदा इजीली डाउसेंग लेवल के फोर स्टार वाले बंदे को मार मार कर कुत्ता बना देगा। और जब वो पील टावर का एल्डर वहां पर आते हैं तो सभी के लोग काफी ज्यादा शॉक्ड हो जाते हैं और वो लोग कहने लगते हैं कि यहाँ पर कौन आ गया है। और वो पील टावर का एल्डर भी उस प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम से फाइट करने लगता है। और जब वो प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम से फाइट कर रहा था तो प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम भी उस पर अटैक कर देता है, जिनको कि पील टावर का वो elder purifying demonic lotus flame का पहला अटैक तो झेल लेता है, लेकिन उसका दूसरा अटैक इतना ज्यादा पावरफुल होता है कि वो बड़ी मुश्किल से ही उस अटैक से बच पाता है। और अगर ये अटैक उस पील टावर के एल्डर को लग जाता तो, तो वो पील टावर के एल्डर पील टावर में मूतने के भी काबिल ना होते। और वहीं पर सभी के लोग उस प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम से फाइट कर रहे थे, लेकिन फिर भी कोई भी उस प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम को हरा नहीं पा रहा होता है। और गाइस जितने भी लोग यहाँ पर आए होते हैं वो सभी के सभी डाउसेंग लेवल के एक्सपर्ट और डाउजन लेवल के पीक के एक्सपर्ट होते हैं, लेकिन फिर भी वो सभी मिलकर भी उस प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम को टस से मस नहीं कर पा रही होती है। और वही व्हाइट कपड़े पहने human figure purifying demonic lotus flame जोर जोर से हंस रहे होते हैं। और उस व्हाइट कपड़े पहने human figure purifying demonic lotus flame ने जितने भी डाउजन लेवल के पीक के एक्सपर्ट यहाँ पर आए हुए थे वो सभी के डाउजन लेवल के पीक के एक्सपर्ट को किल करके रिफाइन कर लिया था। अब वहाँ पर कोई भी डाउजन लेवल के पीक का एक्सपर्ट नहीं था, वो सब के सब मारे जा चुके थे। और जो भी वहाँ पर बचा हुआ था वो सब के सब डाउसेंग लेवल के एक्सपर्ट थे। और अब इधर हम देखते हैं xiao Yan को जो कि अपने सिर को पकड़े हुए थे, क्योंकि xiao Yan के सिर के अंदर जो मिस्टीरियस लाइट मैप फ्रेगमेंट की चारों हिस्सों को ज्वाइन करने से xiao Yan के बॉडी में एंटर हुई थी, वह मिस्टीरियस लाइट काफी ज्यादा कांप रहा था। और xiao Yan को ऐसा लग रहा था कि वह मिस्टीरियस लाइट जागने वाला है और बाहर निकलने वाला है। और वही दूसरी तरफ वो प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम बहुत ही ज्यादा पावरफुल अटैक को समन करने लगता है, जिनके अटैक से यहाँ पर के सभी के लोग एक झटके में मरकर राख में बदल सकता है। और जब प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम को इतने ज्यादा पावरफुल अटैक को समन करता हुआ देखते हैं तो वहां पर के सभी के लोग भागने लगता है, क्योंकि उन सभी को पता चल गया था कि ये अटैक से वो सभी लोग मारे जा सकते हैं। और अभी भी जो वहां पर से नहीं भागा होता है वो xiao Yan के ग्रुप होते हैं। लेकिन Master Yao Lao सभी से कहता है कि हमें जल्दी से यहाँ से निकलना होगा, जिसके साथ ही Master Yao Lao और वहां पर से सभी के लोग भी जाने लगता है। लेकिन अभी भी एक स्यूनर और xiao Yan वहीं पर था और अभी के लिए xiao Yan अपने सिर को पकड़े हुए था और उसे काफी ज्यादा दर्द भी हो रहा था। और xiao Yan की ऐसी हालत को देखकर एक सुनर बहुत ही ज्यादा डर गई थी और वो काफी ज्यादा परेशान भी हो गई थी। और तभी इधर हम देखते हैं प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम को, जो कि उसने एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल क्रिस्टल अटैक कर दिया होता है उन सभी के ऊपर जो भी वहां से भाग रहे थे। और उन क्रिस्टल अटैक को सभी के लोग रोकने की कोशिश करता है, लेकिन कोई भी नहीं रोक पाता है, जिसे देखकर वो प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम एक स्माइल के साथ कहता है कि ये क्रिस्टल अटैक तब भी रुकेंगे जब तुम लोग मर नहीं जाते और पूरी तरीके से खत्म नहीं हो जाते।
लेकिन वो Purifying Demonic Lotus Flame ज्यादा देर तक खुश नहीं रह पाते हैं और उसकी फेस एक्सप्रेशन भी पूरी तरह से चेंज हो जाते हैं और वो अपने आसपास के ओरा को देखकर कहता है कि ये जिंदा कैसे हो सकता है। और वो Purifying Demonic Lotus Flame किसी और का नहीं बल्कि डीमन लोटस सैंड की बात कर रहे थे, जो कि इस Purifying Demonic Lotus Flame को बनाया था या फिर उसको पाला पोसा था। और गाइस जहां तक मुझे लगता है कि ये सेम सिचुएशन xiao Yan की Master Yao Lao जैसी है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि Master Yao Lao के सबसे पहला डिसाइपल हैंड फैंग थे और Master Yao Lao ने हैंड फैंग को बचपन से ही पाल पोस कर बड़ा किया था और उसको ट्रेनिंग दिया था, लेकिन उसके डिसाइपल ने ही Master Yao Lao को किल कर दिया था। और बात रही Purifying Demonic Lotus Flame की, तो, तो इस Purifying Demonic Lotus Flame को डीमन लोटस सैंड ने पाल पोस कर बड़ा किया था और उसको काफी सारी मेथड और स्किल भी सिखाई थी, लेकिन अंत में जाकर Purifying Demonic Lotus Flame ने भी डीमन लोटस सैंड को किल कर दिया। और जो भी Master Yao Lao और डीमन लोटस सैंड के बीच हुआ था उसमें थोड़ी बहुत ही चेंजेस है, या फिर कह सकते हो कि इसमें थोड़ी बहुत ही फर्क है। और अब इधर हम देखते हैं Purifying Demonic Lotus Flame की नजर xiao Yan के ऊपर पड़ती है, जो कि उसके बहुत ही ज्यादा पावरफुल क्रिस्टल अटैक को कंट्रोल कर रहा था। और ये देखकर ना केवल Purifying Demonic Lotus Flame को बल्कि यहाँ पर के सभी के लोगों को यकीन नहीं आ रहा था कि ये क्रिस्टल अटैक जो कि किसी भी डाउसेंग लेवल के सिक्स या सेवन स्टार के एक्सपर्ट को इजीली किल कर सकता है, जिसको कि xiao Yan अपने एक हाथ के इशारे से ही इजीली कंट्रोल कर पा रहा है। और अभी के लिए xiao Yan अपने होश में नहीं था, बल्कि उसके बॉडी में डीमन लोटस सैंड थे जो कि अभी के लिए xiao Yan के बॉडी को कंट्रोल कर रहा था। और फिर अचानक से xiao Yan के बॉडी में एक गोल्डन लाइट चमकने लगती है और उसके बाद xiao Yan के बॉडी में से एक इल्यूजनरी बॉडी बाहर निकलती है, जो कि सेम टू सेम उस Purifying Demonic Lotus Flame की ह्यूमन फिगर की तरह ही लग रही थी। और फिर वो xiao Yan के बॉडी में demon lotus sand Purifying Demonic Lotus Flame से कहता है कि मैंने सोचा था कि तुम्हारा गुस्सा जो है वो शांत हो गया होगा और मैंने तुम्हारी इसी गुस्से की वजह से तुम्हें इस रेलम में कैद कर दिया, वरना अगर मैं तुम्हें कैद नहीं करता तो तुम पूरी दुनिया को ही खत्म कर देते हैं। लेकिन देखो तो तुम दो हजार साल बाद भी अपनी गुस्से को शांत नहीं कर पाए हो। जिस पर वो Purifying Demonic Lotus Flame demon lotus sand से कहता है कि मैंने तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं किया था और तुम मेरे बदौलत ही डाउसेंग लेवल के नाइन स्टार के पीक पर पहुंचे थे। मैंने तुम्हारी कितनी हेल्प की थी लेकिन फिर भी तुमने मुझे सील कर दिया और इसीलिए तुम मेरे ब्लैक स्लैश के कारण मारे गए थे। और वही वो Purifying Demonic Lotus Flame और भी ज्यादा पागल और गुस्से में आ गया था और इसके साथ ही वो फ्लेम तुरंत एक अटैक को तैयार करने लगता है। और फिर वो डिमोनिक लोटस सैंड से कहता है कि ये अटैक तुम नहीं बनाया था ना, तो आज मैं तुम्हें इस अटैक का मजा चखाता हूँ। और वही इस अटैक को देखकर यहाँ पर के सभी के लोग पूरी तरीके से हैरान थे और कह रहे थे कि ये अटैक अगर xiao Yan को लगेगा तो वो बिल्कुल भी नहीं बच पाएगा। और सभी के लोग ये सब बातें कर ही रहे थे, लेकिन तभी वो अटैक खत्म हो जाता है। और फिर xiao Yan की बॉडी में वो डिमोनिक लोटस सैंड कहता है कि ये अटैक मेरे द्वारा बनाई गई थी, तो तुम मुझसे ज्यादा इस अटैक को अच्छे से समझ नहीं सकते और मेरे द्वारा जितने भी अटैक तुमने सीखे वो सभी के सभी कंट्रोल मेरे हाथों में है और तुम उस अटैक को मेरे अनुमति के बिना तुम यूज नहीं कर सकते। अब अपनी अटैक को इस तरीके से खत्म होता देखकर वो Purifying Demonic Lotus Flame demon lotus sand से कहता है कि हरामी, क्योंकि Purifying Demonic Lotus Flame ने ये फील कर लिया था कि उसका कंट्रोल अब उस अटैक मेथड पर नहीं रहा है। और अब Purifying Demonic Lotus Flame उस अटैक पर से अपना कंट्रोल खोने के बाद कहता है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुमसे अंत तक लड़ूंगा, क्योंकि Purifying Demonic Lotus Flame ने पहले ही हजार साल की बोरिंग जिंदगी जी थी और अब वो फिर से वापस हजार साल की बोरिंग जिंदगी नहीं जीना चाहता था। इसीलिए वो एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल अटैक करता है जो कि होता है Demonic flame world destruction. और इस अटैक को करने के बाद उस प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम की बॉडी फूलने लगती है और ब्लास्ट हो जाता है। और जैसे ही उसकी बॉडी ब्लास्ट होता है तो चारों तरफ उसकी फ्लेम फैल जाती है, जिससे वहाँ का टेम्परेचर बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है। और इस टेम्परेचर को बढ़ने की वजह से वहाँ का एक डाउसन लेवल का एक्सपर्ट जो कि वहीं पर खड़ा था वो जलकर राख में बदल जाता है। और वहाँ पर के सभी के लोगों को महसूस होने लग गया था कि यहाँ का टेम्परेचर बहुत ही ज्यादा बढ़ चुका है। लेकिन तब भी xiao Yan भी कहता है कि तुम लोग जल्दी से जल्दी यहाँ से निकल जाओ, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी निकल जाओ अगर तुम लोग जिंदा रहना चाहते हो तो। और अभी के लिए xiao Yan नहीं बल्कि xiao Yan के बॉडी पे डिमन लोटस सैंड बोल रहे थे। अब xiao Yan की ये बात को सुनकर वहाँ पर के सभी के लोग बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं और कुछ लोग तो xiao Yan के कहने से पहले ही वहाँ पर से निकल चुके थे। और वही गुनन हाई एक सुनर की तरफ देखकर कहता है कि हमें भी यहाँ से निकलना होगा, ये एरिया बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, हमें नहीं पता कि यहाँ पर आगे क्या होने वाला है। लेकिन तभी एक सुनर कहती है कि xiao Yan जो कि अभी भी डिमन लोटस सैंड के कंट्रोल में था और किसी को पता नहीं था कि xiao Yan के साथ आगे क्या होने वाला है, इसलिए एक सुनर किसी भी हालत में xiao Yan को छोड़कर नहीं जाने वाली थी। और साथ ही यहाँ का टेम्परेचर इतना ज्यादा बढ़ चुका था कि कोई भी इस टेम्परेचर को सह नहीं सकता था। जिसके साथ ही गुनन हाई एक सुनर से कहता है कि हमें अब यहाँ से जल्दी से जल्दी निकलना होगा, वरना हम भी यहाँ पर जलकर रिफाइन हो जाएंगे। और इसके बाद वो स्पेस टनल की तरफ भागने लगता है और साथ ही पीछे से Master Yao Lao भी xiao Yan को देखता है। और हालांकि उनका मन xiao Yan को छोड़कर जाने का नहीं था, लेकिन वो यहाँ रहकर भी xiao Yan का कोई भी हेल्प नहीं कर सकता था, इसलिए Master Yao Lao भी स्पेस टनल की तरफ जाने लगता है। और वैसे तो गाइस आप सभी लोगों को पता ही है कि इस दुनिया में Master Yao Lao का जो सबसे ज्यादा प्यारा है वो सिर्फ और सिर्फ xiao Yan है। और अब इसके साथ ही वहाँ पर के सभी के लोग स्पेस टनल से बाहर निकल जाता है। और अब जो यहाँ पर रह चुका था वो सिर्फ और सिर्फ xiao Yan और एक सुनर था। और अभी के लिए एक सुनर यहाँ पर के टेम्परेचर से बचने के लिए अपनी गोल्डन एम्परर फ्लेम को बाहर निकाल लिया था, जो कि heavenly flame ranking में फोर्थ नंबर पर आती है। और इधर हम देखते हुए स्पेस टनल भी बंद हो चुके थे और Master Yao Lao वहाँ से जाते जाते एक सुनर से कहता है कि तुम xiao Yan का ख्याल रखना, हम तुम्हारा बाहर वेट करेंगे। और वैसे भी Master Yao Lao को xiao Yan पर पूरा यकीन था कि उसे कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि आखिर उसने इन सालों के दौरान काफी ज्यादा प्रॉब्लमों को फेस किया था और वो उससे बचकर भी निकला था। इसीलिए Master Yao Lao को xiao Yan पर पूरा यकीन था कि वो सक्सेसफुली उस प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम को रिफाइन करके बाहर आएगा। और अब हम देखते हैं उस प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम को जो कि एक लोटस में कन्वर्ट हो गया था और xiao Yan उसके सामने बैठा हुआ था। और xiao Yan के बॉडी में वो डिमन लोटस सैंड कहता है कि जब मैं तुमसे पहली बार मिला था तो तुम एक छोटे से बच्चे की तरह थे, बिल्कुल प्योर, जिसके बाद मैंने तुम्हें सोचने समझने की शक्ति दी और काफी सारी स्किल सिखाई जिससे कि तुम ह्यूमन के थॉट को समझ सके और अपने आप को प्रोटेक्ट कर सको। लेकिन मैंने जैसा सोचा था तुम मुझसे बहुत ही ज्यादा अलग निकल रहे। अब xiao Yan की ये बात को सुनकर वो लोटस कहता है कि ये मेरी जिंदगी है, मैं कैसे भी जीना चाहूँ, आप इसमें इंटरफेयर मत करिए। जिस पर वो डिमन लोटस सैंड कहता है कि मैंने तुम्हें ऐसा बनाया, इसका रीजन मैं ही हूँ, इसलिए अब मुझे एक चांस दो जो कि मैं इस गलती को सुधार सकूँ। और फिर इसके साथ ही वो डिमन लोटस सैंड कहता है कि मैं तुम्हारी बुद्धि और उन यादों को मिटा दूंगा जो कि मैंने तुम्हें दिए हैं, जिसके बाद तुम बिल्कुल पहले की जैसे प्योर हो जाओगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि मैंने तुम्हें पहली बार देखा था।
जो सुनकर वो Purifying Demonic Lotus Flame कहता है कि मैं तुम्हें ऐसा कुछ भी नहीं करने दूंगा। और उसके बाद वो उस फायर बॉल पर अटैक करने लगता है। लेकिन तभी डिमन लोटस सैंड अपनी फॉर्मेशन को चेंज करता है और वो कहता है कि रिफाइनिंग स्काई एंशिएंट फॉर्मेशन, और उसके बाद उसको रिमूव कर देता है। जिसके बाद उस Purifying Demonic Lotus Flame में से एक रेड कलर की फॉग निकलता है, जो कि उस Purifying Demonic Lotus Flame की यादें थी। लेकिन अभी भी उस Purifying Demonic Lotus Flame की पूरी तरीके से यादें नहीं गई होती है, उसमें अभी भी थोड़ी बहुत यादें बची हुई थी। अब ये देखकर वो Purifying Demonic Lotus Flame और भी ज्यादा नाराज हो जाता है और वो काफी सारे अटैक करता है, जिस पर लोटस सैंड कहता है कि आपको ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है, आपको तो पता ही है कि ये सीलिंग मेथड कितना ज्यादा पावरफुल है, आप इसको नहीं तोड़ पाएंगे। उसकी बात सुनकर Purifying Demonic Lotus Flame कहता है कि आप मेरी बुद्धि और यादें को ही मिटा देंगे तो फ्यूचर में मुझे ये मारने के बराबर ही होगा, क्योंकि मेरे पास बुद्धि और यादें नहीं रहेंगे तो एक तरीके से तुम तो मुझे मार ही रहे हो। अब उसकी बात सुनकर वो डिमन लोटस सैंड कहता है कि तुम काफी ज्यादा वायलेंट हो और तो और तुमने मेरी इनहेरिटेंस को भी प्राप्त कर लिया है, वो अगर मैंने तुम्हें ऐसे ही छोड़ दिया तो तुम इस सील को तोड़कर पूरी दुनिया को तबाह कर दोगे, क्योंकि ये चीज मेरे द्वारा ही शुरू की गई थी, इसीलिए मैं ही इसे खत्म करूंगा। और इसके बाद वो फॉर्मेशन को फिर से चेंज करते हैं और उस Purifying Demonic Lotus Flame की पूरी तरीके से यादें मिटाने लगते हैं। अब ये देखकर वो Purifying Demonic Lotus Flame बहुत ही ज्यादा घबरा जाती है और वो डिमन लोटस सैंड से कहता है कि मास्टर इस बार मुझे जाने दे, फ्यूचर में मैं अपने आप को जरूर चेंज कर लूंगा। और अब Purifying Demonic Lotus Flame की ऐसी बात को सुनकर डिमन लोटस सैंड भी बहुत ही ज्यादा उदास हो जाते हैं, क्योंकि वो ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहते थे। और फिर इधर हम देखते हैं Purifying Demonic Lotus Flame को, जो कि काफी ज्यादा चीखने चिल्लाने लग गई होती है और वो थोड़ी देर के बाद ही रिफाइन हो जाती है। अब इधर xiao Yan के बॉडी में से वो इमेजिनरी डिमन लोटस सैंड की बॉडी बाहर निकल जाती है और उस Purifying Demonic Lotus Flame के पास चली जाती है। और xiao Yan के बॉडी में से लोटस सैंड की बॉडी निकल जाने के बाद एक सुनर तुरंत xiao Yan के पास आ जाती है और वो xiao Yan को पकड़ लेती है। और xiao Yan अभी भी अपने होश में था और वो एक सुनर को काफी ज्यादा डांटते हैं और वो कहते हैं कि तुम यहाँ से क्यों नहीं गई। और अभी के लिए xiao Yan एक सुनर से काफी ज्यादा नाराज भी हो गई थी, लेकिन एक सुनर xiao Yan की बातों को इग्नोर करके उसने देखा xiao Yan बिल्कुल ठीक है, वो काफी ज्यादा खुश हो गई थी। और डिमोनिक लोटस फ्लेम से कह रहे होते हैं कि Purifying Demonic Lotus Flame मैं तुमसे बिल्कुल भी नाराज नहीं हूँ, भले ही तुमने मेरी जान ही क्यों न ले ली थी। मेरे लाइफ में जब मैं जीवित था तो ना ही मेरे पास कोई डिसाइपल थी और ना ही मेरे पास कोई फैमिली थी। शुरू से ही सबसे ज्यादा करीब तुम ही थे और तुमसे ही मैं बहुत ही ज्यादा प्यार करता था। और वो ऐसा कहते हुए एक स्माइल के साथ Purifying Demonic Lotus Flame के सर पर हाथ फेरता है, लेकिन तभी डिमोनिक लोटस फ्लेम कहते हैं कि मैं तुमसे बिल्कुल नफरत करता हूँ। और इसके बाद वो अपनी फ्लेम को बहुत ही पावरफुल तरीके से चार्ज करती है, जिससे डिमोनिक लोटस सैंड की बॉडी डिस्ट्रॉय होने लगती है। लेकिन तभी डिमन लोटस सैंड एक स्माइल के साथ कहते हैं कि हम दोनों ही यहाँ पर नहीं रहेंगे, हम दोनों ही यहाँ पर से चले जाएंगे, जो यहाँ पर बचेंगे वो होगा तुम, और तुम पहले जैसे ही रहोगे जबकि मैंने तुमसे पहली बार मिला था। और इतना कहने के बाद वो फॉर्मेशन डिस्ट्रॉय हो जाती है और वो दोनों भी एक लाइट की किरण में चेंज होकर डिस्ट्रॉय हो जाता है। और अब हम देखते हैं Purifying Demonic Lotus Flame को, जो कि पहले की तरह हो चुके थे और अभी के लिए उसकी अपीयरेंस एक व्हाइट कलर की लोटस की तरह थी, जिसकी अब कोई भी इंटेलिजेंस नहीं थी। और वो Purifying Demonic Lotus Flame अब किसी पर अटैक भी नहीं कर रही थी। लेकिन xiao Yan जल्दबाजी करके अभी इस फ्लेम को एब्जॉर्ब भी नहीं करने वाला है, क्योंकि अभी अभी xiao Yan ने इसके पावर को देखा है और xiao Yan पर यह फ्लेम अटैक नहीं कर रही, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो फ्लेम xiao Yan को खुद को एब्जॉर्ब भी करने देंगे। लेकिन अगर xiao Yan इस फ्लेम को यहाँ पर छोड़कर चला जाए तो ये Purifying Demonic Lotus Flame time के साथ साथ फिर से अपनी इंटेलिजेंस को गेन कर लेगा और तो और यहाँ पर के स्पेस टनल भी डिसअपियर हो गया है। और एक सुनर ने थोड़ी देर पहले ट्राई किया था उस स्पेस टनल को खोलने का, लेकिन एक सुनर अपने पावर के साथ भी उस स्पेस टनल को नहीं खोल पाती है। अब एक सुनर की यह बात को सुनकर xiao Yan कहता है कि जब हम यहाँ पर से निकल ही नहीं सकते तो फिर मुझे इस प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम को ऑब्जर्व करने का प्रोसेस स्टार्ट कर देनी चाहिए। जो सुनकर एक सुनर कहती है कि क्या तुम श्योर हो, क्योंकि ये heavenly flame थर्ड रैंक का heavenly flame जो है, जो कि अभी भी बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। जिस पर xiao Yan कहता है कि हाँ यह बात सच है और अभी xiao Yan को इस heavenly flame को ऑब्जर्व करने का फिफ्टी परसेंट ही चांस होता है और बहुत कम ही लोग इस वर्ल्ड में जो कि कह सकते हैं कि हम इस heavenly flame को ऑब्जर्व कर लेंगे। और अब xiao Yan एक सुनर से कहता है कि ये प्लेस बिल्कुल सही है इस फ्लेम को ऑब्जर्व करने के लिए। इस प्लेस में यहाँ पर कोई भी नहीं आ पाएंगे, चाहे वो कितने भी ज्यादा पावरफुल क्यों ना हो। इसीलिए xiao Yan यहाँ पर सेफ रहेगा इस फ्लेम को ऑब्जर्व करने के दौरान। और अब इसके साथ ही xiao Yan वहीं पर बैठ नहीं हो रही थी। और तो और अब xiao Yan को उस heavenly flame को ऑब्जर्व करने में दिक्कत तो नहीं हो रहा था, लेकिन अब xiao Yan को मजा भी आने लग गया था। देख रहे हो गाइस, जितने ज्यादा पेन में होने के बावजूद भी उसको मजा आ रहा है और वो मजा xiao Yan को कैसे आ रहा है मैं आपको बताता हूँ, मैं किस लिए यहाँ पर बैठा हूँ। और जब xiao Yan एक सुनर को बिना कपड़ों में देखती है खुद को गले लगाए तो xiao Yan का छोटा भाई बड़ा होने लग गया था और वो खेलने के मूड में आ गया था। और अभी के लिए xiao Yan और एक सुनर एक फायरबॉल में कवर था, जिनको कि तीन कलर की heavenly flame प्रोटेक्ट कर रही थी। और फिर होता क्या है, वो दोनों अपनी खेल स्टार्ट कर देता है और उस प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम को ऑब्जर्व करने लगता है। और अब ऐसे ही वो दोनों टपाटप करते करते और उस प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम को ऑब्जर्व करते करते दो साल बीत चुके थे। और अब हम देखते हैं उस फायरबॉल को जिसमें xiao Yan और एक सुनर था, उस फायरबॉल में क्रैक आना शुरू हो गया था। और देखते ही देखते वो फायरबॉल ब्लास्ट हो जाता है और उसमें से एक पिंक और गोल्डन कलर की लाइट आसमान में शूट होता है। और फिर हम देखते हैं उस फायरबॉल को जिसमें से कि xiao Yan और एक सुनर बाहर निकलती है। और अब एक सुनर xiao Yan से कहती है कि xiao Yan तुम्हारे कपड़े कहाँ गए, क्योंकि तुम्हारे छोटे भाई को अभी भी मन नहीं भरा है, वो अभी भी खेलने के मूड में है। और अब xiao Yan अपनी इस हालत को देखकर शर्माने लगता है। और फिर xiao Yan भी एक सुनर से कहता है कि मेरी होने वाली वाइफ तुम काफी ज्यादा खूबसूरत लग रही हो। अब इसके साथ ही एक सुनर xiao Yan से कहती है कि xiao Yan तुम काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग बन गए हो, जिस पर xiao Yan एक स्माइल के साथ कहता है कि अब जब मैं हॉल ऑफ सोल से मिलूंगा तो अब वो मुझे देखकर पेंट में ही सुसु कर देंगे, क्योंकि अभी के लिए xiao Yan का लेवल डाउसेंग लेवल के फाइव स्टार के पीक पर पहुंच चुका था और वही एक सुनर भी डाउसेंग लेवल के फाइव स्टार पर पहुंच चुकी थी। यानी कि इस प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम ने डाउसेंग लेवल के फाइव स्टार को इंक्रीज किया है, जिसमें से कि xiao Yan के डाउसेंग लेवल के थ्री स्टार इंक्रीज हुए थे और एक सुनर की डाउसेंग लेवल की टू स्टार इंक्रीज हुई थी। और xiao Yan एक सुनर की पावर लेवल को देखकर बहुत ही ज्यादा खुश होता है। और अब xiao Yan अपनी बॉडी में heavenly flame की कंडीशन को देखने लगता है। और जब xiao Yan कुछ चेंज हो गया है और फिर xiao Yan अपने हाथों को स्विच करता है, जिससे xiao Yan के हाथों में पिंक कलर की heavenly flame आ जाता है। और उस पिंक कलर की heavenly flame को बाहर निकलने की वजह से आसपास में बहुत ही ज्यादा हलचल होने लगती है। और फिर वो पिंक फ्लेम एक बच्चे में बदल जाता है। और जब xiao Yan और एक सुनर इस बच्चे को देखते हैं तो काफी ज्यादा सरप्राइज होता है। और अब ये बच्चा xiao Yan के हाथों को पकड़कर अपनी गालों में रब करने लगता है। और xiao Yan और एक सुनर ये देखकर ये काफी ज्यादा हैरान हो गए थे और ये बच्चा दिखने में बहुत ही ज्यादा क्यूट लग रहा था। और फिर एक सुनर xiao Yan से कहती है कि हो सकता है कि ये तुम्हारा न्यू heavenly flame हो। और अब इस heavenly flame को मिलाकर xiao Yan के बॉडी में six type of heavenly flame है और xiao Yan उन six type of heavenly flame को मर्ज करके एक न्यू heavenly flame का जन्म दे चुका है। और अब xiao Yan उस बच्चे को टच करता है, जिससे xiao Yan को एक रियल बेबी की तरह फील होता है। और फिर xiao Yan कहता है कि क्या सच में ये मेरी heavenly flame ही है ना जो कि मेरी बॉडी से निकला है, जिस पर एक सुनर कहती है कि मैं इस heavenly flame से एक फेमिलियर ओरा को फील कर सकती हूँ। ऐसा लगता है कि ये मेरी गोल्डन एम्परर फ्लेम की तरह है, क्योंकि xiao Yan ने प्यूरिफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम को ऑब्जर्व करते वक्त एक सुनर की गोल्डन एम्परर फ्लेम की एसेंस को भी ऑब्जर्व कर लिया था।
इस वजह से इस फ्लेम में गोल्डन एम्परर फ्लेम के भी एसेंस है, लेकिन xiao Yan ने उस गोल्डन एम्परर की स्किल को बहुत ही इजीली सीख सकती है। अब देखते ही देखते वहाँ पर दस फायर लोटस अपीयर हो जाते हैं। अब xiao Yan इस चीज को देखकर पूरी तरीके से शॉक्ड हो जाता है, क्योंकि xiao Yan ने इतने सारे फायर लोटस को एक साथ कभी भी क्रिएट नहीं कर पाया है। और अब वो दस फायर लोटस कंबाइंड होकर एक फायर लोटस में बदल जाते हैं। और अब xiao Yan इस फायर लोटस को देखकर कहता है कि जो इस बच्ची ने इस फायर लोटस को क्रिएट किया है, यह अब तक का सबसे ज्यादा खतरनाक फायर लोटस है। इस फायर लोटस का पावर लेवल बहुत ही ज्यादा है। अब तक xiao Yan ने जितने भी फायर लोटस को क्रिएट किया है, यह फायर लोटस xiao Yan या फायर लोटस से काफी टाइम ज्यादा स्ट्रॉन्गर है। और फिर xiao Yan कहता है कि इस बार तो मुझे काफी ज्यादा बड़ा खजाना मिला है। और इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पर खत्म हो।